नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि नेक्सिटो फोरट टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, नेक्सिटो फोरट टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और नेक्सिटो फोरट टैबलेट की वज़ह से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि नेक्सिटो फोरट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और यह भी जानेंगे की Nexito forehead tablet को लेने के बाद कितनी देर बाद नींद आनी शुरू हो जाती है और कितनी देर तक Nexito forehead tablet का असर रहता है Nexito forehead tablet का उपयोग depression होने पर और anxiety यानी चिंता वतनाव को दूर करने के लिए Nexito forehead tablet का उपयोग किया जाता है Nexito forehead tablet को लेने के बाद नींद अधिक आती है इसलिए जिन व्यक्तियों को नींद कम आती है या नींद नहीं आती है उन व्यक्तियों को भी Dr. Nexito forehead tablet को लेने की सला दे सकते है इसके अलावा panic disorder होने पर भी Nexito forehead tablet का उप्योग किया जाता है पैंिक डिसॉडर होने पर व्यक्ती बहुत ज्यादा भःभीत और डरा हूआ रहता है नेक्सिटो फोरट एक ब्रेंड नेम है नेक्सिटो फोरट टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है Nexito forehead tablet के अंदर salt composition कलोना जेपाम और acetalopram होता है अब हम डिसकस करेंगे कि Nexito forehead tablet को कैसे लेना recommended होता है Nexito forehead tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को Dr. Nexito forehead tablet को दिन में एक बार और रात को सोते समय लेने की सलाह देते हैं कुछ व्यक्तियों को Dr. Nexito forehead tablet को सुबह के समय भी लेने की सलाह दे सकते हैं Nexito forehead tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको Nexito forehead tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए ज्यादातर व्यक्तियों में Nexito forehead tablet को लेने के बाद एक घंते से लेकर दो घंते के अंदर नींद आनी शुरू हो जाती है और Nexito forehead tablet का असर छे घंते से लेकर बारा घंते तक रह सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूले Side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Nexito forehead tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Nexito forehead tablet की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्ध होना, मुं में सूखापन होना, पसीना अधिक आना, नींड अधिक आना, चक्कर आना, घबराहट होना, बधहजमी होना, पेट में दर्ध होना, पेट से गैस निकलना और उबासी आना आदी side effects Nexito forehead tablet की वजह से हो सक होना, शरीर में ठकान वसुस्ती रहना, दस्त होना या कब्ज होने की समस्या हो सकती है, लंबे समय तक Nexito forehead tablet का सेवन करने की वजह से शरीर का वजन ज्यादा भी हो सकता है, और शरीर का वजन कम भी हो सकता है, Nexito forehead tablet को लेना बंद करने के बाद कुछ व्यक्तियों में नींद ना आने की समस्या पहले से भी ज्यादा गंभीर हो सकती है, बहिलाओं में Nexito forehead tablet की वजह से उनके मासिक धर्म अन्यमित हो सकती है, Nexito forehead tablet की वजह से पुरुषों की सेक्स करने की इच्छा कम हो सकती है, और सेक्स के दोरान सीमन निकलने में देरी हो सकती है, अब हम डिसकस करेंगे की Nexito forehead tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, लंबे समय तक Nexito forehead tablet को लेने से Nexito forehead tablet की आदत पढ़ सकती है इसलिए Nexito forehead tablet को केवल उतने समय तक ही लेना चाहिए, जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने Nexito forehead tablet को लेने की सला दी है, Nexito forehead tablet के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए, और Nexito forehead tablet को लेने के बाद जाइविंग नहीं करनी चाहिए, और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है, क्योंकि नेक्सिटो फोरट टैबलेट को लेने के बाद नीन अधिक आती है, मायस्थेनिया ग्रेविस होने पर, रस्पिरेटोरी डिप्रेशन होने पर, लिवर की कोई गंभीर बीमा और आखों में ग्लुकोमा होने पर नेक्सिटो फोरट टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सलाह के बिना नेक्सिटो फोरट टैबलेट को नहीं लेना चाहिए, अगर किसी व्यक्ति को नेक्सिटो फोरट टैबलेट य प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए नेक्सिटो फोरट टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर की सला के बिना निकसिटो फोरट टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका निकसिटो फोरट टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं झाल सकते हैं